शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
अरे कोई है?
दरवाजा खोलिए,
दरवाजा खोलिए, कोई है अंदर? आंधी रुकने तक हम यहाँ रुक जाएं? शुक्रिया। गजब की आंधी चली। हाँ।
लगता है बेचारा बोल नहीं सकता। अरे ये क्या कर रहे हैं बाबा?
अरे
मैं तो तुम्हारी बेटी समान हूँ। बहुत प्यास लग रही है।
बाबा, पानी मिलेगा? पानी? ये हवेली किसी जमाने में बड़ी शानदार रही होगी। ऐसी वीरान हवेली में ये अकेला रहता है? बाबा, आंधी खत्म हो जाएगी, हम चले जाएंगे। Thank you. जी, क्या कहना चाह रही है?
मालूम नहीं। ये तो मेरे बाबा, ये किसकी तस्वीर है? ये कैसे हो सकता है?
ये तो बिल्कुल वैसी ही है जैसी मैंने तुम्हें बिना देखे बनाई थी। जो तस्वीर मैंने बनाई थी रेशमा, वो तुम्हारी नहीं, इस लड़की की थी। कहीं ऐसा तो नहीं रेशमा, जैसे वो तस्वीर वाली लड़की तुम नहीं हो, वैसे ही तुमने मुझे नहीं किसी और को देखा सपने में?
नहीं कुंवरजी, मैं तो सपने में सिर्फ आपको ही देखती थी।
इसके पीछे जरूर कोई राज है। ये तूफान शायद हमें यहां इसलिए लाया है ताकि हम ये तस्वीर देखें और अपनी पहचान तलाश करें।
मुझे डर लग रहा है कुंवरजी। ये कैसी जगह है? और वो आदमी कहाँ गया?
हाँ, हाँ, गिरजा, क्या बात है? क्या कहना चाहता है? हाँ? हवेली? समझा नहीं, नहीं समझा। हाँ?
क्या देवी आई है? हमारी बेटी आई है, साथ सूरज भी है। हम जानते थे कि ये दोनों एक दिन जरूर आएंगे। हे भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र है। अब मेरे गुनाहों का प्रायश्चित हो जाएगा, मेरी मुक्ति हो जाएगी। चल, आज वर्षों के बाद मैं अपनी बेटी से मिल सकूंगा। चल जल्दी चल। कहाँ हैं दोनों? मगर किधर हैं? चिंता ना कर गिरजा, अब तो उन दोनों ने दूसरा जन्म ले ही लिया है। एक न एक दिन अतीत उन्हें खींच कर यहां ले ही आएगा। और फिर सूरज तो एक बार समाधि पर भी आया था। अब तो कहता है कि देवी भी उसके साथ थी। अब तो उन्हें दूसरा जन्म ले ही लिया है बेटी। सूरज को लेकर एक बार हमारे पास आ जा, ताकि हम अपने पापों का प्रायश्चित कर सके।
कैसा अजीब लग रहा है ना, अभी कुछ दिन पहले हम एक दूसरे को जानते भी नहीं थे।
जानते कैसे नहीं थी? मैं तो आपको तब से जानती हूँ जब से सपना देखना शुरू किया। और आप भी अगर मुझे ना जानते होते, मेरी तस्वीर कैसे बनाते? पर हम लोग एक दूसरे को मिले बिना कैसे जानते थे?
अरे इसी को तो प्यार कहते हैं रेशमा। नदी जब पहाड़ों से उतरती है तो उसे यह पता थोड़ी होता है कि उसे सागर से मिलना है। वो तो सागर को जानती भी नहीं, मगर दौड़ती सागर की तरफ ही है। ऐसे ही हम एक दूसरे की तरफ दौड़ रहे थे और अब ऐसा लगता है कि हमने तो मिलने के लिए ही जन्म लिया था।
अब हम बिछड़ेंगे तो नहीं?
हम बिछड़ने के लिए थोड़ी मिले हैं।
फिर भी एक अनजाना सा डर लगा रहता है, इस तरह चोरी छुपे मिलने का डर।
कैसा डर?
फिर एक दिन मेरा डेरा यहां से कूच कर जाएगा और आपका महल यहीं खड़ा रह जाएगा।
मैंने तुमसे प्यार किया है, मेरे महल ने तुमसे प्यार नहीं किया।
लेकिन जब मेरे कबीले वालों को और आपके घर वालों को पता चलेगा तब क्या होगा?
अरे उन्हें तो पता चलना ही है, पता चले बगैर हमारा मिलन तो ही नहीं सकता।
बात समझने की कोशिश कीजिए कुंवर जी। महल तो खैर अभिमानी होते ही हैं, हमारे कबीले भी कम अभिमानी नहीं होते।
प्यार भी बड़ा अभिमानी होता है रेशमा। अरे जो होगा देखा जाएगा।
ये सब तो ठीक है, लेकिन वो हीरो का जुगनू कहां है?
बस सरकार, वो भी कल परसों तक आ जाएगा। क्या है कि इस काम का खास कारीगर।
नेक काम में देर नहीं होनी चाहिए। नेहा बेटी, अच्छा हुआ तुम आ गई। लड़का तो तुमने अपनी पसंद का चुन ही लिया है, अब जेवर भी चुन लो। हाँ,
हाँ,
क्या हुआ बेटी?
बात यह है डैडी, आप जेवर खरीदने में पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं? ये शादी तो होने वाली नहीं।
ये तू क्या कह रही है?
मैं ठीक कह रही हूँ डैडी, कुंवर तो उस 2 टके की banjaran के पीछे पड़े हुए हैं।
ऐसा नहीं हो सकता।
आप ऐसा ही सोचते रहिए।
नहीं, कुंवर ऐसा करने की हिम्मत ही नहीं कर सकता। उसे मालूम है कि स्वाभिमानी राजपूत ये जिल्लत कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। सारा शहर जानता है कि कुंवर की शादी तुझसे तय हुई है, इसलिए सिर्फ तुझी से होगी। तू फिक्र मत कर बेटी, मैं राणा को उसके कौल से फिरने नहीं दूंगा।
आओ आओ रणजीत सिंह आओ, खूब वक्त पर आए। देखो भाई, ये कैस्परोव और कार्पो का गेम है। मेरी समझ में नहीं आ रहा कार्पो ने 6th game में प्यादे को आगे कैसे बढ़ा दिया।
अपनी बाजी जीतने के लिए तो लोग अपना वजीर तक पिटवा देते हैं। राणा उदय भान सिंह शिशोदिया, मैंने तो सोचा था कि हमारी दोस्ती ने हमारी खानदानी दुश्मनी को दफन कर दिया है, लेकिन अब पता चला कि शिशोदिया राजपूत दोस्ती को भूल सकता है, दुश्मनी को नहीं। तुम लोग सिर्फ दुश्मनी निभाने के लिए ही जिंदा रहते हो।
तुम ये क्या बक रहे हो रंजीत?
मैं ठीक कह रहा हूं राणा, तुमने मुझे इस मुगालते में रखा कि कुमार का ब्याह नेहा के साथ होगा, लेकिन यह आवाज तुम्हारे दिल की नहीं थी। हमें जलील करने के लिए तुम ये सब घटिया खेल खेलते रहे।
रंजीत,
आवाज ऊंची मत करो राणा। तुमने जब यह देख लिया कि यह बात सारी राजपूत बिरादरी में फैल चुकी है कि मेरी बेटी का ब्याह तुम्हारे बेटे से तय हो गया है, तो तुमने अपने बेटे को उस बंजारन लड़की से इश्क करने की छूट दे दी।
ये क्या बकवास कर रहे हो तुम?
ये बात शहर का बच्चा बच्चा जानता है राणा।
हम सोच भी नहीं सकते थे कि सिसोदिया खानदान का चश्मो चराग इस तरह अपने खानदान की मान मर्यादा को सड़क की गंदी नाली में घसीटता फिरेगा। ये जानते हुए भी कि हम एक शरीफ राजपूत घराने में तुम्हारी शादी तय करने का फैसला कर चुके हैं, तुमने एक बंजारन से इश्क करने की बदतमीजी की।
डैडी, मैंने कब कहा कि मैं नेहा से शादी करना चाहता हूं या उसे शादी करूंगा?
तुम होते कौन हो ये कहने वाले? ये कहना हमारा काम है कि तुम किससे शादी करोगे, और उसे मानना तुम्हारा फर्ज है।
इश्क तो एक खिलवाड़ है जिसके लिए हम तुम्हें माफ भी कर सकते हैं, लेकिन तुमने ये कैसे सोच लिया कि हम अपने बेटे को एक banjaran से शादी करने की इजाजत दे देंगे?
आपका गुस्सा सर आंखों पर डैडी, लेकिन हम राजपूतों की परंपरा यह भी है कि हम अपने सर पे आबरू की पगड़ी बांधते हैं, और अगर वो पगड़ी जाती है तो उसके साथ हमारा सर भी जाता है।
ये मत भूलो कि हमारे मरने के बाद ये हवेली तुम्हारी होगी, और जब तक हम जिंदा हैं इस हवेली में वही होगा जो हम चाहेंगे। और आप अपने बेटे को यह बात अच्छी तरह समझा दीजिए कि इसकी बात मानना हमारे लिए जरूरी नहीं है, लेकिन हमारी बात मानना इसका फर्ज है।
मां, क्या आप भी इन हवेली की गूंगी बहरी दीवारों की तरह डैडी से सहमत हैं? क्या आपके लिए भी एक जिंदा इंसान की कोई अहमियत नहीं?
ऐसी बात नहीं है कुमार, पर हम लोग किसी और सांचे में ढले हुए हैं। अपने डैडी को बर्दाश्त करना सीखो। मुझे उस मोड़ पर ना खड़ा करो बेटा जिसका एक रास्ता तुम्हारे डैडी की तरफ जाता है और दूसरा रास्ता तुम्हारी तरफ। मैं तुम दोनों में से किसी के बिना जी नहीं सकती।
हुजूर, आपने याद किया?
हाँ, हमने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम्हें हुक्म दे सकें कि कल का सूरज निकलने से पहले तुम लोग यहां से चले जाओ।
इस वफादार खादिम से ऐसा कौन सा अपराध हो गया सरकार?
तुम उस नमक को भूल गए जो सदियों से तुम्हारी रगों में दौड़ रहा है, या शायद तुम ये सोचने लगे कि राज खत्म हो जाने से हम भी खत्म हो गए, या सदियों का पानी पड़ते पड़ते उस नमक का जायका उतर गया है जो कभी तुम्हारी जुबान की इज्जत आबरू हुआ करता था।
ये आप क्या कह रहे हैं? हम तो वो लोग हैं जो नमक हरामी का मतलब तक नहीं जानते। हमने आपके पुरखों के कदमों तले कालीन तो नहीं बिछाए, मगर अपनी लाशें जरूर बिछाई हैं कि उन्हें उन रास्तों पर कदम न रखना पड़े जिन पर अपमान की धूल हो।
तो फिर तुम्हारी आंखों ने झोपड़ियों से निकलकर महलों के ख्वाब देखने की बदतमीजी कैसे की?
अगर अनजाने में इन आंखों से कोई अपराध हो गया हो तो मैं ये आंखें निकाल कर फेंक दूंगा।
बंद करो ये वफादारी का नाटक। तुम अपनी बेटी को आगे करके कुंवर जी को फंसा रहे हो ताकि वफादारी के खेमों से निकलकर इस हवेली में आ सको जहां हमारी आन बान का इतिहास बसा हुआ है।
किसी ने मेरा अपमान करने के लिए मुझे ये गाली दी है सरकार। मेरी रेशमा तो कुंवर जी को जानती भी नहीं।
हमें मालूम था कि तुम यही कहोगे। अगर रेशमा कुंवर जी को नहीं जानती तो ये क्या है?
ये तस्वीर तो रेशमा की ही है सरकार।
और ये तस्वीर कुंवरजी ने बनाई है। अगर तुम्हारी बेटी कुंवरजी को नहीं जानती तो उन्होंने ये तस्वीर कैसे बनाई?
ये कोई और लड़की है सरकार। इसका पहनावा तो देखिए, ये तो राजघराने का पहनावा है।
पहनावा बदल जाने से सूरत तो नहीं बदल जाती। अब इससे पहले कि हमारा गुस्सा तुम लोगों की कुर्बानियों की कहानी भूल जाए, जाकर अपनी बेटी को समझा दो कि खैमों से निकलकर हवेली की तरफ जाने वाले रास्ते पर कदम न रखे। उसे तय करने में जिंदगी खत्म हो जाती है, समझे?